हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में दिखाएंगे झारखंड स्टेट का एसटी जाति प्रमाण पत्र Block Level से बनाए हैं तो उसको जिला लेवल में कैसे बनवाना है, कंप्लीट प्रोसेस दिखाएंगे। ये एसटी का जाति प्रमाण पत्र है, अंचल अधिकारी द्वारा बनवाया गया है और ये वाला है District Level अनुमंडल द्वारा बनाया गया है। तो अभी इसी का प्रोसेस दिखाएंगे, अंचल सर्टिफिकेट को अनुमंडल में कैसे बनवाना है। झार सेवा का ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है, फिर अपना आईडी से लॉगिन करना है, फिर अप्लाई ऑप्शन में आना है, अप्लाई फॉर सर्विसेज इसमें क्लिक करना है। फिर नीचे ऑप्शन खुलेगा व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज, इसमें क्लिक करना है। सभी सर्विसेज खुल जाएगा। अभी सिर्फ एसटी का Block Level से जाति बना हुआ है, उसको जिला लेवल में बनाएंगे। 3 नंबर ऑप्शन में आना है, caste certificate for ST central by SDO and DC, इसमें क्लिक करना है। अप्लाई ऑप्शन खुलेगा, एप्लीकेशन फॉर्म खुल गया है। रीज़न फॉर अप्लाई, आवेदन का कारण, आवेदक कौन चीज के लिए ये बनवाना चाहता है फिल करना है। यहाँ पर अगर स्कूल कॉलेज के लिए आप बनवा रहे हैं तो एजुकेशन टाइप कर देना है, अगर जॉब अप्लाई कर रहे हैं तो जॉब टाइप कर देना है। जिस भी कारण से बना रहे हैं उसको यहाँ पर फिल करना है। रीज़न टाइप करके नीचे आना है। इसके बाद यहाँ पर जो कास्ट सर्टिफिकेट बना हुआ है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है। कास्ट रेफरेंस नंबर, ये नंबर आपको जो कास्ट सर्टिफिकेट ब्लॉक से बना हुआ है उसमें मिलेगा। ये Block Level से बना हुआ है, यहाँ पर मिलेगा रेफरेंस नंबर, इसी को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। डेट ऑफ इशू, किस डेट को ये सर्टिफिकेट जारी हुआ था उस डेट को यहाँ फिल करना है, सेलेक्ट करना है। ये डेट आपको इसी में मिलेगा, यहाँ पर डेट मिलेगा, इसी डेट को फिल करना है, सेलेक्ट करना है। डेट सेलेक्ट करने के लिए इसमें क्लिक करना है, कैलेंडर खुल जाएगा। इशू डेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद कैंडिडेट का बर्थडे सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ इसमें क्लिक करना है। आवेदक का आधार कार्ड ले लेना है और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद गेट डाटा में क्लिक करना है। बेनिफिशियरी का सारा डाटा ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। आवेदक का सारा डाटा खुल गया है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन। इसके बाद ये वाला सेलेक्ट कर लेना है, इशूइंग अथॉरिटी। यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, deputy commissioner, sub divisional officer. पहला वाला सेलेक्ट कर लेना है, डेप्यूटी कमिश्नर। इसके बाद नीचे बेनिफिशियरी का डिटेल्स मिला लेना है, name, gender, date of birth, mobile number, जाति, फादर नेम, फादर का जाति, परमानेंट एड्रेस, गांव का नाम, देश, राज्य, जिला, सब डिवीज़न, अनुमंडल, अंचल, थाना, पोस्ट ऑफिस, गांव मोहल्ला, पिन कोड, प्रेजेंट एड्रेस, इसको भी मिला लेना है। सारा डाटा ऑटोमेटिक डिटेक्ट करेगा, बस आपको मिला लेना है। डिक्लेरेशन में आपको यस रखना है। एडिशनल डिटेल्स में आपको जिला का नाम दिखाएगा। इसके बाद सबमिट करना है। सबमिट करने से पहले इस कैप्चा को एक बार रिफ्रेश कर लेना है। सभी डिटेल्स को एक बार मिला लेना है और सबमिट करना है। थोड़ा लोडिंग लगा। फिर से एक बार डिटेल्स को मिला लेना है और अटैच में क्लिक करना है। जिस कास्ट सर्टिफिकेट से ये बन रहा है उसको ऑटोमेटिक यहाँ डिटेक्ट कर लिया है। डॉक्यूमेंट के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों को सेलेक्ट कर लिया है। अगर इसको देखना है तो प्रीव्यू इसमें क्लिक करना है। इसके बाद और एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। Document related to reason for apply, किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट देना है। सेलेक्ट में क्लिक करना है। एक ऑप्शन मिलेगा, इसी को सेलेक्ट कर लेना है और आपको यही कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड कर देना है। चूज़ फाइल में क्लिक करना है। जिस भी फाइल में रखे हैं वहाँ से सेलेक्ट करना है। तो चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं। जाति सर्टिफिकेट को सेलेक्ट करने के बाद सेव कर देना है। तीनों डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है, एक बार चेक कर लेना है। तीनों को एक बार चेक कर लीजिएगा। इसके बाद पेमेंट करना है। मेक पेमेंट में क्लिक करना है। CSC wallet से पेमेंट करना होगा। मेक पेमेंट में क्लिक करना है। फिर एक पॉपअप आएगा, उसको ओके करना है। अपना CSC wallet से पेमेंट करना है। पासवर्ड फिल करना है, वैलिडेट करना है, अपना वॉलेट पिन फिल करना है, पे में क्लिक करना है। पेमेंट सक्सेस। पेमेंट सक्सेस होने के बाद एक्नॉलेजमेंट दे देगा। एक्नॉलेजमेंट को प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या फिर सेव करके रख सकते हैं। प्रिंट में क्लिक करना है और प्रिंट और सेव कर लेना है। तो चलिए अभी सेव कर लेते हैं। तो इसी तरह ब्लॉक लेवल जाति को District Level में करना है। अप्लाई करने के बाद 4-5 दिन के अंदर आपको मिल जाएगा। Thanks for watching. Video पसंद आए तो लाइक करें और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और ऑल में प्रेस करें ताकि इस चैनल में जब भी न्यू अपडेट आए नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।